एक और जहां लाखों लोग हर रोज अपना पैसा निकलवाने के लिए एटीएम और बैंकों की लंबी लंबी कतारों में खड़े हैं, तो वहीं दूसरी तरफ देश के अलग अलग हिस्सों से आए दिन कालेधन के कुबेरों के पास से करोड़ों की नई और पुरानी करंसी बरामद हो रही है। ताज़ा मामला मुंबई से सटे ठाणे का है। यहां क्राइम ब्रांच और आयकर विभाग की टीम ने 1 करोड़ 40 लाख के 2000 के नए नोट बरामद किए हैं। इस मामले में 3 बिजनेसमैन गिरफ्तार किए गए हैं। बताया जा रहा है कि क्राइम ब्रांच के अधिकारियों ने जाल बिछाकर इन तीनों को फंसाया और बाद में धर दबोचा। वहीं पुणे से भी 67 लाख की नई करंसी और 100 के नोट बरामद हुए हैं। इस मामले में 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। देश की राजधानी दिल्ली का हाल भी कुछ ऐसा ही है, जहां क्राइम ब्रांच और आयकर विभाग की टीम ने करोल बाग इलाके में एक होटल में रेड मारकर 3 करोड़ 25 लाख के पुराने नोट बरामद किए। बताया जा रहा है कि राजस्थान के रहने वाले 5 लोगों से ये पैसा मिला है। फिलहाल क्राइम ब्रांच की टीम ने इन्हें हिरासत में ले लिया है और अब इनसे पूछताछ की जा रही है कि ये पुराने नोटों को कहां ले जा रहे थे और इस रैकेट में और कितने लोग शामिल हैं। वहीं गोवा के कलंगुट इलाके से भी 24 लाख के नोट बरामद किए गए हैं। बीते बुधवार को भी गोवा में 1 करोड़ 5 लाख की नई करंसी पकड़ी गई थी। तो देश भर में काले धन के खिलाफ धरपकड़ जारी है। आए दिन ही देश के कई हिस्सों से ये धन सामने आ रहा है और यहाँ हैरान करने वाली बात यह है कि छापेमारी के दौरान नई करंसी भी भारी संख्या में बरामद हो रही है। ऐसे में सवाल उठना लाजमी है कि ये रुपए इन लोगों तक कैसे पहुंच रहे हैं। देखते रहिए DB Live.